आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आप अपने paytm का QR code निकालना चाहते हैं, जैसे paytm का QR code हो गया, कहीं पे पेमेंट लेना होता है, जैसे मैं कोई काम करता हूं दिन में, मुझे पेमेंट लेना होता तो मैं क्या करता हूँ, paytm का QR code निकालता हूँ, तभी जा करके पेमेंट ले पाऊंगा ना। जैसे कोई कस्टमर कहता कि भाई अपना बार कोड दो, तो हमें क्या करना होता है, paytm open करते हैं, जैसे कहता बार कोड दो तो हमें paytm open करना होगा। paytm open करने के बाद हमें बार कोड वहाँ पे निकालना होगा। तो अपना खुद का बार कोड आप कैसे निकाल सकते हैं, आज की वीडियो में आपको वही बताने वाला हूँ। क्योंकि बहुत सारे लोगों का सवाल था कि सर बताइए कि जैसे हमें पेमेंट लेनी होती तो हमें बार कोड कहाँ पे मिलेगा, तो बहुत लोग ऐसे सवाल कर रहे हैं। तो आज की वीडियो में आपको वही बताऊँगा कि बार कोड कैसे मिलता है, कैसे आप पेमेंट ले सकते हैं, कैसे आप बार कोड को शेयर कर सकते हैं, सारी जानकारी बार कोड की ही मिलेगी इस वीडियो में। चलिए वीडियो को शुरू करेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाकर के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाली वीडियो का जो नोटिफिकेशन होता है वो सबसे पहले आपको मिल सके। यहाँ आप अपने मोबाइल स्क्रीन पे आ चुके हैं। अब सिंपल से हमें क्या करना है, मैंने आपको बताया था paytm में QR code निकालने के लिए सिंपल से हमने paytm ऐप को ओपन कर लिया। जैसे मैंने paytm ऐप को ओपन किया तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। तो आप अगर किसी से पेमेंट लेना चाहते हैं, ठीक, बहुत लोग ढूंढते रहते हैं कहाँ पे मिलेगा, तो बहुत ही आसान है दोस्तों, छोटी सी जानकारी है, मैंने कहा आपके साथ शेयर की जाए। सिंपल से यहाँ पे देख सकते हैं 3 लाइन है, इस पर मुझे क्लिक करना होगा। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा, देख सकते हैं यहाँ पे आपका ये QR code आ चुका है, ठीक। अब इस QR code को स्कैन करके कोई भी पेमेंट आपको कर पाएगा। दोस्तों कुछ इसी प्रकार का शेयर करना चाहते हैं इस QR code को, कोई कहता है अपना यार QR code भेज दो, मैं उस पर पेमेंट कर दे रहा हूँ, तो आपको क्या करना है, शेयर QR वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप शेयर QR वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अब उसका नंबर कहाँ पे भेजना चाहते हैं, व्हाट्सअप पे, तो व्हाट्सअप पे आ जाना है। व्हाट्सअप पे जैसे आप आ जाएंगे, यहाँ पे अपना पासवर्ड डालेंगे। उसके बाद जैसे हमने इनको भेज दिया, अब ये क्या करेंगे, अब ये देख सकते हैं इनके पास पहुँच चुका है बार कोड। अब ये बार कोड को स्कैन करके वहाँ पे देख सकते हैं आसानी से पेमेंट कर पाएंगे। दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप किसी को बार कोड भेज करके वहाँ से पेमेंट आप ले सकते हैं, बार कोड निकाल सकते हैं। दोस्तों कुछ इसी प्रकार से paytm से बार कोड को निकाला जाता है। अगर आपको ये छोटी सी जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।